और अब बात कानपूर की क्यूकि कानपूर हवाई अड़े का नया टर्मिनल बन कर तयार हो गया आज मुख्य मंत्र योगिया अदितिनात और साथ साथ खेंद्रे नागरे कुद्यान मंत्री जोतिर अदिति सिंद्या इसका उधगातन करने जा रहे हैं चकेरी एरपोर्ट से धाई किलोमेटर दूर मवईया में बना ये नया टर्मिनल पुराने एरपोर्ट से सोहलग उना बड़ा है 1980 में शहरियों और उद्वियों की नए कमर्शियल एरपोर्ट की मांग उखी थी और अब जाकर 43 साल बाद वो पूरी होने जा रही है बड़े शहरों की उड़ाने भी यहां से शुरू होंगी तो कानपूर वासियों के लिए बड़ी सौगात जहां कानपूर को एरपोर्ट मिलने जा रहा है सुला गुना बड़ा ये एरपोर्ट टर्मिनल यूपी वासियों के लिए ये अच्छी खबर, बड़ी खबर, नए टर्मिनल पर तमाम सुविधाएं होंगी, बड़े शहरों के लिए, बड़े देशों के लिए यहां से प्लाइट्स होंगी, तो ऐसे में काफी सुखद ये रहने वाला है, कानपूर वालों के लिए. बड़ा ये पूरा टर्मिनल रहने वाला है, आपको बता दे कि अगर इसके मीटर की बात करें तो 6,243 मीटर में बना है, ये पूरा 150 करोड रुपे की लागत इसको बड़ाने में आई है, मौजूदा टर्मिनल से 16 गुना बड़ा है, एक बार में तीन बड़े विमान इसम लेकिन इसमें ज्यादा विमान आ जा सकते है, प्रतिक्षालिय की बात करें तो 400 यात्रियों की बैटने की श्रमता इसमें है, विवस्ता इसमें है, जहां पहले 50 यात्री ही बैट सकते थे, वहीं 400 यात्रियों की बैटने की विवस्ता इसमें अब की गई है, पार्किंग की बात करें तो 150 वाहन पार्किंग में खड़े हो सकते हैं इनको देखें चेक इन की प्रकिरिया के लिए 8 चेक इन काउंटर्स भी हाँ पर होंगे संग्रहे की सुविधा के लिए 3 कन्वेर बेल्ट्स यहाँ पर होंगी तो यह तमाम जो सुविधाएं हैं यह अब यहाँ लोग